दोस्तों नमस्कार। आज दोस्तों हम steam generator को इंस्टॉल करके दिखाएँगे। इन steam generator के अंदर एक इनलेट पाइप <clears throat> और दूसरा स्टीम का है, जिसके ऊपर हमने टेपलन टेप लगाई है और तीसरा ड्रेनेज पाइप है जो स्टीम पानी को बाहर छोड़ेगा। और दोस्तों इसके अंदर जो हमने स्टीम के अंदर जीआई पाइप लगाना चाहिए ताकि इसके अंदर स्टीम बहुत ही ज़्यादा गर्म होने के कारण सीपीवीसी पाइप कई बार फट जाता है। और ये हमने वाल लगाया है और कुछ सामान हमारा अभी पेंडिंग है, आने के बाद में आपको इंस्टॉल करके भी और लगा के भी आपको दिखाएँगे। दोस्तों हम आपको बता दें, इसके अंदर सेंसर और डिस्प्ले स्मार्ट बॉक्स हमारे पास है नहीं।
और नीचे ये पानी वाला सैंपल है।
देखना, ये हमने ऊपर वाला जो पाइप है ये स्टीम का है और जिसके अंदर सीपीवीसी पाइप है ये ड्रेनेज पाइप है।
ये अपनी स्टीम का है। ये स्टीम को पानी देगा
और <clears throat> इसके अंदर हम पानी की सप्लाई का कनेक्शन भी हमारे पास है नहीं, इसको भी आपको जोड़ के दिखाएँगे।
और तीसरा ड्रेनेज पाइप इसके अंदर सी पी टंकी लगी हुई है।
इस तरह से steam generator को इंस्टॉल किया जाता है। अभी हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक मिस्त्री भी नहीं आया है, जिसके आने के बाद हम आपको तार भी दिखाएँगे, तार किस तरह से इसके अंदर जोड़ते हैं।